Hello everyone, welcome to the online learning platform of Selection Mentor. आज हम लोगों का जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी की सीरीज चल रही है उसका ये नेक्स्ट पार्ट है और आप सभी लोगों सभी लोग जितने भी ज़्यादा से ज़्यादा हो शेयर कर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, ठीक है। आप लोगों की जो भी क्वेरीज हों क्वेश्चन से रिलेटेड या जो भी आपको अपडेट, वो सभी आपको टेलीग्राम चैनल जो कि selection mentor के नाम, उससे आपको सारे अपडेट्स। तो देरी ना करते हुए हम लोग मूव करते हैं आज के हमारे पहले प्रश्न की तरफ। और हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, Which of the following part is responsible for hunger, thirst, pain and weeping? यानी कि निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा भाग है जो कि भूख, प्यास, दर्द और रोने के लिए जिम्मेदार है। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो हम लोगों को भूख का क्या होता है, एहसास होता है, यानी कि महसूस होती है, ठीक है। तो एहसास हो रहा है यानी कि हमें पता चल रहा है। दर्द होता है तो दर्द का एहसास लगता है, यानी कि हमें अनुभूति होती है। प्यास की अगर बात की जाए तो प्यास हमें लगती है, ऐसा नहीं है कि कहीं सिग्नल बजता है या कोई अलार्म बजता है या पेन होता है, ठीक है। तो ये सभी चीजें हमारे क्या हैं, सेंसेशन से संबंधित है। यानी कि अगर हम लोग बात करें तो इसमें कौन रिस्पॉन्स, कौन पार्टिसिपेट करेगा, तो इसमें हमारा जो नर्वस सिस्टम है, ठीक है, यानी कि हमारा जो तंत्रिका तंत्र है वो भागीदारी निभाएगा। तो नर्वस सिस्टम के केस में अगर हम लोग देखें, यानी कि तंत्रिका तंत्र से संबंधित है, और यहाँ पर अगर ऑप्शंस में देखें तो मेडुला, थैलेमस, हाइपोथैलेमस और सेरेब्रम, ये सभी हमारे किसके भाग हो गए, हमारे भाग हो गए नर्वस सिस्टम यानी कि तंत्रिका तंत्र के, और खास तौर पर ब्रेन के पार्ट है, यानी कि मस्तिष्क के भाग है। और यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो इन सभी फंक्शंस के लिए, यानी कि इन सभी अनुभूतियों के लिए जो हमारे मस्तिष्क का जो भाग जिम्मेदार होता है वो होता है हाइपोथैलेमस, ठीक है। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, यानी कि हाइपोथैलेमस। अगला प्रश्न है हम लोगों का कि blue baby syndrome is caused by the excess of. Blue baby syndrome किसकी अधिकता के कारण होता है? अब पहली चीज जाने कि ये जो ब्लू बेबी सिंड्रोम है ये है क्या। जब खास तौर पर बच्चों में क्या होता है कि ऑक्सीजन की डिफिशियंसी होने लगती है, यानी कि ऑक्सीजन की क्या हो जाती है, कमी हो जाती है। और ऑक्सीजन की कमी होने के कारण अगर हम लोग देखें तो बच्चों में प्रॉब्लम क्या कॉज आती है कि उनका शरीर नीला पड़ने लगता है, यानी कि जो ऑक्सी हीमोग्लोबिन है।
वो नहीं बनता, जिसकी वजह से हीमोग्लोबिन अपना कलर शो करने लगता है, यानी कि ब्लूइश होने लगता है शरीर। तो ये किसके कारण होता है? ऑप्शन है आपके कार्बोनेट, सल्फेट, नाइट्रेट या क्लोराइड आयन। तो यहाँ पर अगर देखें तो जो ब्लू बेबी सिंड्रोम है वो बेटा किसकी अधिकता के कारण होता है? तो ये खास तौर पर नाइट्रेट की अधिकता के कारण होता है। जब नाइट्रेट की का एक्सेस अमाउंट बॉडी में हो जाएगा, जिसकी वजह से ब्लू बेबी सिंड्रोम नाम की डिसीज यानी कि बीमारी कॉज हो जाती है। तो इसका राइट आंसर आपका क्या होगा? नाइट्रेट होगा। आइए मूव करते हैं हमारे अगले प्रश्न की तरफ। Ego epiglottis is present in, epiglottis उपस्थित तो होता है कहां पर? आंख में, गले में, स्टमक में या लेग में, पैर में। तो यहां पर हम लोग देखें तो जो हम लोगों का बेटा आहार नाल होता है या मुख गुहा होती है, ठीक है, जैसे सपोज that अगर हम लोग बात करें कि ये हम में हम में से किसी का क्या है, माउथ है, तो माउथ के में क्या है कि यहाँ पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर ओरल कैविटी हो गई, ठीक, और इसके बाद यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो यहाँ पर वेस्टिब्यूल यानी कि नोजल पोर्शन है, यानी कि नाक का भाग है, ठीक है, और यहाँ पर ये हमारे क्या होते हैं कि हमारे नेक में यहीं पर अगर हम लोग देखें तो जो हम लोगों की गर्दन है, यहाँ पर एक तरफ तो हमारा ट्रैकिया होता है यानी कि श्वसन नली होती है जो कि हमारे एयर को लंग्स में लेकर के जाती है, और वहीं पर दूसरा हमारा क्या होता है, ईसोफेगस भी जुड़ा होता है, यानी कि जो हमारे ग्रास नली है जो कि हमारे फूड को हमारे स्टमक की तरफ लेकर के जाती है। और यहीं पर इसी के ज्वाइंट के पोर्शन पर यहाँ पर आपका क्या प्रेजेंट होता है, एपिग्लोटिस उपस्थित होता है, जो कि एक कैप का काम करता है। और आप लोगों को हमेशा ये हिदायत दी जाती है कि कभी भी खाना खाते समय बोलना नहीं चाहिए या कुछ और काम नहीं करना चाहिए। अगर आप कुछ खा रहे हैं, कुछ पी रहे हैं और अचानक से आपको बोलना पड़े तो आपको क्या होता है कि ऐसा लगता है कि खाना अटक गया, आपको खांसी आ जाती है, ठीक है। वो इसके कारण क्योंकि एपिग्लोटिस कंफ्यूज हो जाता है कि आपको बोलना है, क्योंकि जो आपका वॉइस बॉक्स है वो भी लैरिंक्स यही एपिग्लोटिस के बाद ही प्रेजेंट होता है, जो कि गले में उपस्थित होता है, जहां से आवाज निकलती है, और यहीं से आपका फूड भी आ रहा है, तो इससे कंफ्यूजन होता है और आपको खांसी आ जाती है, खाना अटक जाता है या लंग्स की तरफ जाने लगता है, ठीक है। तो एपिग्लोटिस हमारे शरीर के किस भाग में उपस्थित होता है? तो यहाँ पर एपिग्लोटिस कहाँ पर प्रेजेंट है बेटा? हमारे नेक में प्रेजेंट है, यानी कि हमारे गले में उपस्थित होता है, ना कि आंख में, ना ही आमाशय में, ना ही पैर में। आइए मूव करते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो हमारा अगला प्रश्न कह रहा है the largest unit of distance is, यानी कि दूरी की सबसे बड़ी इकाई कौन सी होती है?
ऑप्शन है आपके पारसेक, लाइट ईयर यानी कि प्रकाश वर्ष, पिकोमीटर और नैनोमीटर। तो यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो दूरी दूरी को मापने के लिए इकाइयों का हम लोग इस्तेमाल करते हैं और दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई की बात हो रही है तो जो नैनोमीटर होता है, नैनोमीटर क्या होता है, ten to the power minus nine metre के बराबर होता है, ठीक है। वहीं अगर हम लोग बात करें पिकोमीटर की तो ten to the power minus twelve metre होता है। तो ये स्मॉलेस्ट भी नहीं है, वन ऑफ द स्मॉलेस्ट है, लेकिन पूरी कंप्लीटली स्मॉलेस्ट नहीं है, ठीक है, पिकोमीटर, क्योंकि वो होता है एटोमीटर। एटोमीटर को हम लोग कहते हैं ten to the power minus eighteen. इससे बड़ा होता है फेमटोमीटर जो कि है आपका ten to the power minus fifteen metre के। उसके बाद आता है पिको, फिर उसके बाद आता है नैनो डिस्टेंस के केस में। और आप में से कुछ लोग सोच रहे होंगे कि नैनो से पहले तो एंगस्ट्रॉम होता है और एंगस्ट्रॉम को हम लोग ten to the power minus ten कहते हैं। तो एंगस्ट्रॉम जो है ये खास तौर पर वेवलेंथ के लिए यूज किया जाता है, तरंग दैर्ध्य के लिए, ना कि डिस्टेंस के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम लोग बात कर रहे हैं कि जो इस हमारी स्मॉलेस्ट यूनिट है तो वो स्मॉलेस्ट यूनिट क्या हो जाएगी, attometre, ten to the power minus eighteen, ठीक है। अब वहीं बात करें, आप में से कई लोग कह रहे हैं कि ये लाइट ईयर है यानी कि प्रकाश वर्ष है, और प्रकाश वर्ष क्या होता है, एक साल में प्रकाश के द्वारा तय की गई कुल दूरी, यानी कि the the distance travel by light in one year, ठीक है। और ये कितना होता है, nine point four six into ten to the power कितना, टेन टू पावर एटीन, ठीक है। तो ये होता है हमारा लाइट ईयर। लेकिन बात हो रही है वही पारसेक की, तो पारसेक क्या होता है, वन पारसेक, एक पारसेक जो है ये क्या होता है, equal to three point two six light years के, ठीक है। ये तीन दशमलव छब्बीस प्रकाश वर्ष के बराबर होता है, ठीक है। इसलिए यहाँ पर जो largest unit to measure the distance है, यानी कि दूरी मापने की जो सबसे बड़ी इकाई है वो क्या होगी, पारसेक होगी। और राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, ठीक है बेटा। अगला प्रश्न है हमारा, the unit of excretory system is, यानी कि हमारा जो उत्सर्जन तंत्र है उसकी इकाई क्या है, ठीक है। तो एक्सक्रीटरी सिस्टम में अगर देखा जाए तो हमारी बॉडी से जो टॉक्सिक वेस्ट हैं, टॉक्सिक वेस्ट यानी कि जो जहरीले अपशिष्ट हैं, उनको शरीर से छान करके बाहर निकाला जाता है। और छानने के लिए किसका छनन होता है, तो हमारे रक्त का यानी कि ब्लड का फिल्टरेशन हो रहा है। तो ब्लड का फिल्टरेशन कहाँ होता है, तो हमारे वृक्क में होता है, ठीक है। किसमें होता है, तो वृक्क में होता है। वृक्क जिसको कि हम लोग गुर्दा या किडनी कहते हैं।
ठीक है, गुर्दा या किडनी कहते हैं यानी कि वृक्क कहते हैं। तो यहाँ पर जो है कि किस कौन सी इकाई है, तो यहाँ पर जो रेक्टम दिया हुआ है बेटा, ये रेक्टम किसका पार्ट है? ये हमारे लार्ज इंटेस्टाइन यानी कि बड़ी आंत का भाग होता है, ठीक है। इलियम जो है ये हमारे छोटी आंत का यानी कि स्मॉल इंटेस्टाइन का भाग होता है। फंडस जो है ये हमारे स्टमक यानी कि हमारे आमाशय का भाग होता है। और जो नेफ्रॉन है ये नेफ्रॉन किसकी किसका पार्ट होता है? तो ये किडनी यानी कि वृक्क का पार्ट होता है। तो इसका राइट आंसर होगा आपका ए यानी कि नेफ्रॉन, ठीक है। तो इसलिए अगर देखिए तो nephron is the smallest unit of the kidney, यानी कि नेफ्रॉन जो है ये हमारे वृक्क की क्या होती है, सबसे छोटी इकाई होती है। और साथ ही साथ अगर हम लोग देखें तो जो नेफ्रॉन है ये सबसे छोटी इकाई के साथ साथ हमारे ब्लड फिल्टरेशन का भी काम करती है, ठीक है। यानी कि उत्सर्जन तंत्र की जो इकाई है यानी कि यूनिट है वो आपका क्या होगा, नेफ्रॉन होगा, यानी कि ए इज करेक्ट आंसर, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा, while stopped bus we fall forward is based on whose principle, यानी कि बस के रुकते ही हम लोग आगे की ओर गिर जाते हैं, ये किसके सिद्धांत पर आधारित है? न्यूटन्स फर्स्ट लॉ यानी कि न्यूटन का प्रथम नियम, केपलर्स लॉ केपलर के नियम पे आधारित है, किरचॉफ लॉ, ठीक है, किरचॉफ के नियम पर आधारित है, या हुंड्स लॉ हुंड के रूल पर आधारित है। तो यहाँ पर अगर देखें तो हुंड ने जो नियम दिए थे वो कौन से नियम दिए थे? हुंड ने दिया था इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉन के गति का, यानी कि न्यूक्लियस होता है, नाभिक होता है, और नाभिक के चारों तरफ इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, मूव करते हैं, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉनों की गति का जो नियम है वो उससे एक नियम दिया था किसने, हुंड ने, ठीक है। और साथ ही साथ इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन यानी कि इलेक्ट्रॉनिक विन्यास का भी। किरचॉफ का जो नियम है ये किससे संबंधित है, ये आपका फिजिक्स में संबंधित है जो कि आपका इलेक्ट्रिसिटी से है। केपलर ने जो लॉज दिए थे वो ग्रहों की गति का दिया था, यानी कि जो हमारे प्लैनेट्स हैं, प्लेनेटरी मोशन यानी कि ग्रहों की गति के गति विषयक नियम दिए थे किसने, केपलर ने। और न्यूटन का जो फर्स्ट लॉ है, न्यूटन का फर्स्ट लॉ क्या कहता है, क्या कहलाता है, ये कहलाता है आपका law of inertia. Law of inertia यानी कि जो हमारा क्या है, जड़त्व का नियम है, ठीक है। किसका नियम है, जड़त्व का नियम है, ठीक है। तो जड़त्व के नियम के ही वजह से बस के रुकने पर, कार के अचानक से आगे बढ़ने पर, बाइक के अचानक से आगे बढ़ने पर हमारा पीछे गिरना, कार के या बस के दाएं घूमने पर हमारा बाईं ओर गिरना, ठीक है, बस के रुकने पर हमारे या कार के रुकने पर अचानक से आगे गिरना या ठोकर लगने पर आगे गिरना, ये सभी जड़त्व के नियम पर आधारित होता है, यानी कि लॉ ऑफ इनर्शिया, जो कि आपका क्या है, न्यूटन फर्स्ट लॉ, यानी कि न्यूटन का प्रथम नियम है। ठीक है, इसलिए राइट आंसर आपका क्या होगा, ए ऑप्शन करेक्ट होगा। ठीक है, अगला है bone to muscles attachment occurs by, यानी कि हड्डी से पेशियों को जो जोड़ने का कार्य है वो किसके द्वारा किया जाता है। ठीक है, तो अब यहां पर अगर देखा जाए तो ऑप्शन है आपके लिगामेंट, टेंडन्स, आर्टरीज और कार्टिलेज। यानी कि लिगामेंट को हम लोग क्या कहते हैं, हिंदी में कहते हैं स्नायु तंतु। ठीक है, इसको क्या कहा जाता है, स्नायु तंतु कहा जाता है। ठीक है, टेंडन को हम लोग क्या कहते हैं, तो टेंडन को कहा जाता है कंडरा या कंडराएं। ठीक है, कंडरा कहा जाता है। आर्टरीज यानी कि ये हो गई हमारी धमनी, और कार्टिलेज, कार्टिलेज को कहते हैं उपास्थि। ठीक है, क्या कहा जाता है, उपास्थि कहा जाता है। तो यहां पर अगर हम लोग देखें तो बोन टू मसल्स अटैचमेंट की बात हो रही है, तो हम लोगों की जो बोन्स होती हैं, हड्डियां होती हैं, हड्डियों के ऊपर हम लोग देखते हैं कि हमारी मांसपेशियां जो हैं ये क्या हैं, ये अटैच्ड है, यानी कि जुड़ी हुई होती हैं। ठीक है, तो बोन टू मसल्स अटैचमेंट है, यानी कि हड्डी से पेशी को जोड़ने की बात हो रही है, तो बोन टू मसल्स अटैचमेंट जो है ये किसके द्वारा होता है। तो लिगामेंट की अगर बात करें तो लिगामेंट में याद रखिएगा बीबी। ठीक है, बीबी यानी कि बोन टू बोन अटैचमेंट जो है वो लिगामेंट के द्वारा होता है, यानी कि स्नायु तंत्र के द्वारा होता है। और बीएम जो है, ठीक है, बीएम यानी कि बोन टू मसल्स अटैचमेंट जो है ये हमेशा होता है किसके द्वारा, कंडराओं के द्वारा, यानी कि टेंडन्स के द्वारा। और अगर एमएम की बात करें, एमएम यानी कि मिलीमीटर नहीं, एमएम यानी कि मसल्स टू मसल्स अटैचमेंट जो है ये भी किसके द्वारा होता है, तो ये भी टेंडन्स के ही द्वारा होता है। आर्टरीज ब्लड सप्लाई का काम करती हैं और बोन के जो कॉर्नर का पोर्शन होता है वो सॉफ्ट होता है, क्यों? क्योंकि वो कार्टिलेज यानी कि उपास्थियों का बना होता है। और साथ ही साथ अगर हम लोग देखें तो कई सारी हड्डियां जैसे कि हम लोगों की पसलियां हैं यानी कि रिब्स हैं, ये फ्रंट में एक कार्टिलेज प्रेजेंट होती है उसके द्वारा जुड़ी होती है जो कि लचीली होती है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर होगा टेंडन इस क्वेश्चन का। ठीक, Which of the following is a fluid connective tissue, यानी कि निम्न में से कौन तरल संयोजी ऊतक है? स्प्लीन यानी कि प्लीहा, बोन मैरो अस्थिमज्जा, कोलन।
या ब्लड, ठीक है। तो यहाँ पर अगर देखें तो स्प्लीन को प्लीहा कहते हैं और स्प्लीन क्या है? It is the graveyard of RBC, यानी कि जो लाल रक्त कणिकाएँ हैं हमारी उनका क्या है? कब्रिस्तान है, ठीक है, उसका क्या है? कब्रिस्तान है, ठीक है। लाल रक्त कणिकाओं का जो कब्रिस्तान है वो आपका कौन कहलाता है? स्प्लीन कहलाता है। बोन मैरो से क्या होता है? जो हमारी ब्लड सेल्स हैं, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, ठीक है, इन सभी का क्या होता है? प्रोडक्शन होता है, यानी कि उत्पादन होता है, और ये हड्डी के अंदर जो फ्लूइड प्रेजेंट होता है उसमें होती हैं, ठीक। वहीं कोलन की बात की जाए तो अभी हम लोगों ने पहले भी डिस्कस किया है कि कोलन लार्ज इंटेस्टाइन यानी कि बड़ी आंत का भाग है और हमारा रक्त, ठीक है। तो कनेक्टिव टिश्यू, कनेक्टिव टिश्यू क्या होते हैं कि वो यानी कि कनेक्टिव टिश्यू यानी कि संयोजी ऊतक, ठीक है, संयोजी ऊतक, तो नाम से क्लियर होगा कि ये क्या कर रहे हैं? संयोजन कर रहे हैं। संयोजन करना यानी कि इसको क्या कहा जाता है? जोड़ना कहा जाता है, ठीक है। तो जो भी चीजें हमारे शरीर के विभिन्न भागों को या एक दो से दो या दो से अधिक भागों को आपस में जोड़ने का काम करे उनको हम लोग कहते हैं कनेक्टिव टिश्यू, यानी कि संयोजी ऊतक इनको कहा जाता है। और संयोजी ऊतक जो होते हैं इसमें अगर देखा जाए तो ये कोई जरूरी नहीं कि एक ही प्रकार की कोशिकाओं से बने हों, क्योंकि सेल्स आपस में मिलकर के क्या बनाती हैं? टिश्यू यानी कि ऊतक बनाती हैं, ठीक है। और टिश्यूज में अगर देखा जाए तो कनेक्टिव टिश्यू जो कि जोड़ने का काम कर रहा है और हमारे शरीर के सभी भागों को जोड़ने में अगर देखा जाए तो ब्लड पार्टिसिपेट करता है, यानी कि रक्त। और रक्त की भौतिक अवस्था क्या होती है? तरल होती है, यानी कि लिक्विड होती है, फ्लूइड होता है, इसीलिए इसको कहा जाता है फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू, यानी कि तरल संयोजी ऊतक। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका डी ऑप्शन, ठीक है। अगला प्रश्न है हमारा, the pH scale was given by, यानी कि पीएच सारणी का प्रतिपादन किसने किया था? तो जो पीएच सारणी यानी कि पीएच स्केल होती है, इससे हम लोग क्या पता लगाते हैं? इससे हम लोग अम्ल और क्षार का पता लगाते हैं। तो पीएच स्केल में जो वैल्यू होती है ये 0 से 14 होती है, जिसमें 7 मीडियन यानी कि मध्यमान होता है। अगर किसी भी घटक का पीएच मान 0 से 7 के बीच में होगा तो वो क्या होगा? एसिड होगा यानी कि अम्ल होगा। और 7 टू 14 के बीच में है यानी कि 7 से 14 के मध्य है तो वो घटक आपका क्या होता है? बेस होता है यानी कि क्षार होता है। तो अम्ल और क्षार का पता लगाने के लिए हम लोग किसका इस्तेमाल करते हैं? पीएच स्केल यानी कि पीएच पैमाने का इस्तेमाल किया जाता है। और ये किसने दिया था? ऑप्शन है आपके चैडविक, तो चैडविक ने आप लोगों ने पढ़ा हुआ है ईंट पर नाचे, यानी कि न्यूट्रॉन, चैडविक न्यूट्रॉन की डिस्कवरी तो चैडविक ने की थी। लेवोसिए जो है, लेवोसिए को क्या कहा जाता है? लेवोसिए है father of the modern chemistry, यानी कि आधुनिक।
ठीक है, आधुनिक रसायन विज्ञान का जो जनक है, ठीक है, आधुनिक रसायन विज्ञान का जनक किसको कहा जाता है? एंटोनी लेवोसिए को कहा जाता है। ठीक है, गैलीलियो गैलीली ने क्या बनाया था? गैलीलियो ने बनाया था टेलीस्कोप, यानी कि दूरदर्शी का निर्माण किया था। ठीक है, दूरदर्शी बनाया था, यानी कि टेलीस्कोप बनाया था। और एस पी सोरेनसन जो थे, एस पी सोरेनसन ने क्या बनाया था? पीएच स्केल दिया था, यानी कि पीएच पैमाना बनाया था। तो इसका राइट आंसर आपका क्या होगा? ऑप्शन सी, यानी कि एस पी सोरेनसन। ठीक है, उम्मीद करते हैं आप लोगों को क्लियर हो रहा होगा। ठीक है, कमेंट करके जरूर बताइएगा। ठीक है, अगला प्रश्न है हमारा, the pH value of the blood is, फिर देखिए पीएच मान से संबंधित प्रश्न आ गया, तो रक्त का पीएच मान कितना होता है, यानी कि ब्लड की पीएच वैल्यू कितनी होती है? ऑप्शंस हैं सेवन, सेवन पॉइंट टू, सेवन पॉइंट फोर या सेवन पॉइंट सिक्स। तो ब्लड जो है हमारा उदासीन कभी नहीं होता, यानी कि न्यूट्रल नहीं होता, तो सेवन कभी नहीं होगा। अब यहां पर देखा जाए रेंज में अगर हम लोग देखें तो ब्लड की पीएच वैल्यू 7.2 से 7.6 होती है, लेकिन जो एवरेज जो हमेशा स्टैंडर्ड माना जाता है वो हमेशा क्या कहा जाता है? स्लाइटली बेसिक, यानी कि थोड़ा सा क्षारीय होता है हमारा रक्त। और ब्लड की जो पीएच वैल्यू होती है, सीधे सीधे हमेशा के लिए याद रखिए कि ब्लड की पीएच वैल्यू होती है 7.4, यानी कि 7.4 ही होती है। ठीक है, तो ब्लड की पीएच वैल्यू 7.4 होगी। The rocket flight is based on which principle, यानी कि जो रॉकेट की उड़ान है वो किस सिद्धांत पर आधारित होती है। तो रॉकेट जो होते हैं, रॉकेट का इस्तेमाल हम लोग करते हैं सैटेलाइट्स को प्रोजेक्ट करने के लिए, यानी कि उपग्रहों को प्रक्षेपित करने के लिए। और उपग्रहों की अगर बात करी जाए तो उपग्रह में अगर हमें किसी रॉकेट को या किसी भी उपग्रह को हमें किसी कक्षा में, चाहे वो भू स्थिर कक्षा हो या यानी कि जियो स्टेशनरी ऑर्बिट हो या पोलर सैटेल या पोलर सैटेलाइट ऑर्बिट हो, तो वहां पर अगर देखिए तो उसके लिए हमें पहले तो क्या करना पड़ेगा, ग्रेविटी के अगेंस्ट काम करना पड़ेगा, तभी वो हमारे गुरुत्वाकर्षण पृथ्वी के गुरुत्वीय क्षेत्र के बाहर पहुंच पाएगा। ठीक है, और इसके लिए हमें देना पड़ेगा एस्केप वेलोसिटी, यानी कि पलायन वेग। और पलायन वेग का मान पृथ्वी के लिए कितना है, तो 11.2 किलोमीटर प्रति सेकंड। अगर इस रफ्तार से हम किसी गेंद को भी या आप में से किसी को अगर उछाल दिया जाए और ये स्पीड मेंटेन कर दी जाए तो आप भी पृथ्वी के गुरुत्वीय क्षेत्र के बाहर कहाँ पहुंच जाएंगे, अंतरिक्ष में पहुंच जाएंगे, ऑर्बिट में, यानी कि कक्षा में, उपग्रहों की कक्षा में। ठीक है, तो यहाँ पर देखा जाए तो दूसरा क्वेश्चन आपका और बनता है कि रॉकेट में ईंधन क्या यूज किया जाता है? तो रॉकेट फ्यूल जो है वो आपका होता है लिक्विड हाइड्रोजन। ठीक है, क्या होता है? लिक्विड हाइड्रोजन होता है, तरल हाइड्रोजन कहा जाता है। तो रॉकेट ईंधन क्या है? लिक्विड हाइड्रोजन है। और ये किस सिद्धांत पर आधारित है? जब भी आप कभी भी देखते हैं कि अगर कोई भी रॉकेट है तो रॉकेट में एक थ्रस्ट पैदा किया जाता है, ठीक है, जिससे कि ये हाइड्रोजन बर्न होकर के ऑक्सीजन के साथ क्या होता है कि फिर बाहर निकलता है, और इतना फोर्सफुली निकलता है कि जितने तेजी से थ्रस्ट पैदा होगा, ठीक है, जितने तेजी से थ्रस्ट पैदा होगा उतनी ही तेजी से रॉकेट भी हमारा क्या होगा, आगे की तरफ बढ़ेगा। और ये नियम जो है ये न्यूटन के थर्ड लॉ, यानी कि अगर हम लोग बात करें तो न्यूटन का जो तृतीय नियम है वो क्या कहलाता है? वो है एक्शन रिएक्शन, यानी कि क्रिया प्रतिक्रिया का नियम होता है, उस पर आधारित होता है। ठीक है, तो क्रिया प्रतिक्रिया का जो नियम है ये आधारित, इस पर आधारित होता है आपका रॉकेट की उड़ान। ठीक है, तो यहाँ पर लॉ ऑफ इनर्शिया यानी कि जड़त्व का नियम ये बिल्कुल नहीं होगा, प्रोजेक्टाइल मोशन प्रक्षेप्य गति नहीं होगा, नन ऑफ the above होगा नहीं, क्योंकि लॉ ऑफ एक्शन रिएक्शन जो कि न्यूटन का तीसरा नियम है, यानी कि B is the correct answer. अगला क्वेश्चन है washing machine function on which principle, यानी कि जो वॉशिंग मशीन है वो किस सिद्धांत पर कार्य करती है। ठीक है, ये प्रश्न बहुत आप लोगों को कंफ्यूजन क्रिएट करता है कि आखिर इसका सही उत्तर क्या होगा। तो आप लोग कभी भी आप वॉशिंग मशीन के कैबिनेट को अगर देखिए तो उसके अंदर आप देखते हैं कि कुछ इस तरीके के शेप बनी होती है और इसके अंदर क्या होता है, एक घूर्णन करती हुई एक प्लेट लगी होती है, और ये जो प्लेट है ये क्या करती है, मूव करती है, ठीक है, क्लॉकवाइज और फिर एंटी क्लॉकवाइज। अब यहां पर देखा जाए तो जो वॉशिंग मशीन है ये किस सिद्धांत पर, ये कपड़े अगर हम इसमें पानी और कपड़े डाल दें तो क्या वो कपड़े केंद्र की ओर आते हैं या केंद्र से बाहर की तरफ जाते हैं? तो हमेशा क्या है, ये घूम करके कपड़ों को बाहर की तरफ फेंकती है और बाहर की तरफ जो बल लगता है यानी कि केंद्र से विमुख, तो वो कहलाता है आपका सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, यानी कि इसको कहते हैं हिंदी में हम लोग अपकेंद्रीय बल। ठीक है, क्या कहा जाता है? अपकेंद्रीय बल कहा जाता है। तो वॉशिंग मशीन जो है किस बल पर आधारित है? तो ये सेंट्रीफ्यूगल फोर्स यानी कि अपकेंद्रीय बल के पर के सिद्धांत पर काम करती है। सेंट्रीपीटल क्या होता है? सेंट्रीपीटल फोर्स जो है ये आपका जो सेंटर की तरफ लगे यानी कि केंद्र की ओर लगने वाला जो बल है ये आपका क्या कहलाता है? सेंट्रीपीटल फोर्स कहलाता है।
ठीक है, क्या कहलाता है? सेंट्रीपिटल फोर्स कहलाता है। ग्रेविटेशनल फोर्स गुरुत्वाकर्षण बल, आप सभी लोग जानते हैं कि सभी ग्रहों में है और पृथ्वी में भी है, सूर्य में भी है, जिसकी वजह से हमारा पूरा सोलर सिस्टम बंधा हुआ है। ऑस्मोटिक फोर्स जो है ये आपका क्या होता है कि ऑस्मोसिस की प्रक्रिया में, परासरण की प्रक्रिया में भागीदारी निभाता है। ठीक है, तो यहाँ पर देखा जाए तो जो राइट आंसर है वो है ए, यानी कि अपकेंद्रीय बल। अगला प्रश्न है हमारा, separation of cream from the milk is based on which principle, यानी कि दूध से क्रीम को निकालना किस सिद्धांत पर आधारित है। तो जो दूध क्रीम निकालने की जो मशीन होती है उसमें क्या होता है, उसमें अंदर प्लेट्स लगी होती है और उनमें घूर्णन होता है, और जो वॉशिंग मशीन का सिद्धांत है वही आपका दूध से क्रीम निकालने का भी सिद्धांत है। इसलिए राइट आंसर यहां पर भी क्या होगा, यहां पर भी सेंट्रीफ्यूगल फोर्स यानी कि आपका अपकेंद्रीय बल आपका राइट आंसर होगा, यानी कि सही आंसर होगा। अपकेंद्रीय बल के कारण ऐसा होता है। ठीक है, क्लियर। अगला प्रश्न है हमारा, if we separate fibrinogen from plasma then remaining plasma is called, यानी कि अगर हम प्लाज्मा से फाइब्रिनोजन को अलग कर देते हैं तो शेष बचा हुआ भाग क्या कहलाता है। तो प्लाज्मा फाइब्रिनोजन की अगर हम बात करें तो फाइब्रिनोजन ब्लड में पाई जाने वाली, रक्त में पाई जाने वाली एक प्रोटीन है जो कि काम क्या करती है, जो कि रक्त का थक्का जमाने में मदद करती है, यानी कि ब्लड क्लॉटिंग में मदद करती है जब भी हमें चोट लगती है। ठीक है, तो अगर हम प्लाज्मा में से फाइब्रिनोजन को हटा देंगे, देखो ब्लड का जो पचपन प्रतिशत भाग है वो हमारा क्या होता है, वो होता है हमारा प्लाज्मा। ठीक है, प्लाज्मा के कॉन्स्टिट्यूएंट्स की बात करें कि प्लाज्मा किसका बना होता है, तो प्लाज्मा पहली चीज तो लाइट येलो कलर का होता है, हल्के पीले रंग का होता है। प्लाज्मा का जो 90 प्रतिशत भाग है वो सिर्फ और सिर्फ किससे बना हुआ है, पानी से बना हुआ है। 8 परसेंट पार्ट में होती हैं प्रोटीन्स, ब्लड प्रोटीन, और 2 परसेंट भाग में, 2 प्रतिशत में होते हैं मिनरल्स। ठीक है, तो प्रश्न प्लाज्मा से पूछा जाता है, हर एग्जाम में लगभग पूछा जाता है। तो रक्त का कितना भाग प्लाज्मा है, तो पचपन प्रतिशत भाग प्लाज्मा है। ठीक है, या रक्त की प्रोटीन किसमें उपस्थित होती हैं, तो प्लाज्मा में उपस्थित होती हैं। अब प्लाज्मा में से अगर हम क्या कर दें, प्लाज्मा से फाइब्रिनोजन को हटा दें तो बचा हुआ भाग क्या कहलाएगा, ऑप्शन है आपके सीरम, प्लाज्मा, हिमैटिन या हिपैरिन। तो हिमैटिन और हिपैरिन ये दोनों तो हमारे ब्लड की प्रोटीन हो गई, तो ये प्रोटीन है तो ये तो होगा नहीं। ठीक है, अब या तो प्लाज्मा होगा या तो सीरम होगा, लेकिन जब प्लाज्मा में से फाइब्रिनोजन को हटा देते हैं तो बचा हुआ भाग हमारा कहलाता है सीरम।
और यही सीरम आप में से कई लोग अपने बालों को स्वस्थ रखने के लिए आपका बार्बर जो है, आपका नाई जो है, वो इसी को लगाने के लिए कहता है। तो जो सीरम है वो ब्लड से ही बनाया जाता है, ठीक है। तो अगर फाइब्रिनोजन को हटा दें तो बचा हुआ भाग क्या कहलाएगा, आपका सीरम कहलाता है, ठीक है। तो A is correct answer. Candela is the unit of which physical quantity, यानी कि जो कैडिला है वो किस भौतिक राशि का इकाई है, ठीक है। ऑप्शन है आपके ल्यूमिनस इंटेंसिटी, ल्यूमिनस इंटेंसिटी को हिंदी में क्या कहा जाता है, ज्योति तीव्रता, ठीक है, क्या कहते हैं, ज्योति तीव्रता इसको कहा जाता है, ठीक है। प्लेन एंगल यानी कि समतल कोण के लिए, क्यूबॉइड एंगल घन के कोण की इकाई है, या मास यानी कि द्रव्यमान की इकाई है, ठीक है। तो द्रव्यमान की इकाई हम लोग एसआई सिस्टम में जो हमारे यानी कि जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड है, वैश्विक पैमाना है, इसमें अगर हम लोग बात करें तो जो एसआई सिस्टम है इसमें मास की इकाई यानी कि द्रव्यमान की इकाई क्या होती है, किलोग्राम होती है। किसी घन के कोण की इकाई होती है आपका स्टेरेडियन, ठीक है। घन के कोण के लिए इकाई क्या होती है, स्टेरेडियन होती है, ठीक है। प्लेन एंगल समतल के कोण की अगर हम लोग बात करें तो समतल का कोण आपका क्या कहलाता है, तो ये कहलाता है, इसकी इकाई होती है रेडियन। अब बात हुई ल्यूमिनस इंटेंसिटी यानी कि ज्योति तीव्रता की, ठीक है। तो ज्योति यानी कि जो ल्यूमिनस है, प्रकाश है, ज्योति है, ये हमें किसको जलाने से मिलेगी, तो कैंडल को अगर हम जलाएंगे यानी कि मोमबत्ती जलाएंगे, तो जो मोमबत्ती जलाएंगे तो हमें ल्यूमिनस इंटेंसिटी मिलेगी यानी कि ज्योति मिलेगी। तो ज्योति तीव्रता की इकाई क्या हो जाएगी, तो कैडिला होती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ए क्वेश्चन, ए ऑप्शन, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, उम्मीद करते हैं क्लियर होगा। तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप लोगों को प्रॉपर Notification मिलते रहें और आपकी तैयारी एडवांस बनती रहे। धन्यवाद।